साथियों, बर्दमान की दो चीजें बहुत मशूर हैं, एक तो चावल और दूसरा मिही दाना आपकी बोली, आपका व्यहवार, यहां का खान पान, हर चीज में भरपूर मिठास है, है ना, है ना, हर चीज में मिठास है ना, जड़ा बता हिये न, है ना, आपकी ने, है ना, अच्छा तो फिर मुझे पसाई है, यह बीवी को, बर्दमान का मिही दाना पसंद नहीं है, क्या, महरानों, इतनी कड़वाहाट, यह दीदी कहां से लाती है, साथियों, दीदी की कड़वाहाट, उनका क्रोध, उनका गुसा, उनकी बौकलाहाट, दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है, बढ़ रही है ना, जानते हैं क्यों, मैं बताता हूँ, क्योंकि बंगाल में हुए, आधे चुनावों में, अभी तो चार राउंड हुए हैं, चार होने बाकी हैं, आधे चुनावों में, आपने टी-एमसी पो साफ कर दिया, याने आधे चुनावों में ही, टी-एमसी पूरी साफ, चार चरणों के चुनावों में, बंगाल की जाकुरुत जनता ने, इतने चोके छक्के मारे, इतने चोके छक्के मारे, कि भीजेपी की सीटों की सेंचुरी हो गई है, जो आपके साथ, जो आपके साथ, खेला करने की सोच रहे थे, उनी के साथ खेला हो गया है, अब आप बताईए, ये दीदी, आप से गुसा होगी या नहीं होगी, एक का मंदी ग्राम में, बंगाल के लोगों ने, दीदी को क्लिन बोल्ट कर दिया, क्यानी बंगाल में, दीदी की पारी समाप्त हो चुकी है, दूसरा, बंगाल के लोगों ने, दीदी का बहुत बड़ा प्लान फेल कर दिया, बंगाल की जो जनता है, बहुत समयतार है, यहां के लोग, बहुती दूरत्रष्टा है, दीदी सैयारी करके बैठी थी, कि पार्टी की कप्तानी, बाईपो को सोपेंगी, लेकिन दीदी का ये खेला भी, जनता ने समय रहते समझ लिया, और इसलिए, दीदी का सारा खेला, धरा का धरा रह गया, और तीसरा, दीदी की पूरी टीम को ही, पूरी टीम को ही, बंगाल के लोगों ने, मैदान से बाहर जाने का कह दिया है, अब दीदी, बंगाल के लोगों से, जरा गुस्ता तो होगी ही,